तो भाई क्या हाल चाल है सबके, होप सब बढ़िया होंगे। तो आज मैं उन सभी triber ओनर्स को एक बात बताने वाला हूँ, शायद मुझे लगता है कुछ ओनर्स को पता भी होगी, तो पता है उनके लिए काफ़ी अच्छा है, जिनको नहीं पता तो मैं आपको बता दूँ कि देखिए जो आपने रेनो triber ले ली है और मतलब लिए हुए कितना भी टाइम हो गया है, इसके बारे में मैंने जो सुना है उसको ही बताऊंगा कि देखिए जो Renault triber में है एक नया जो software अपग्रेड होने वाला है, जिसके लिए आपको अपनी गाड़ी को जो अपने जहाँ पे आपने गाड़ी ली है डीलरशिप से, वहाँ पे सर्विस सेंटर में आपको ले जाना पड़ेगा और इसको जो अपग्रेड करने में आपको दो से ढाई घंटे तक का टाइम लग सकता है, इससे ऊपर नीचे थोड़ा बहुत हो सकता है। तो मैं इसके बारे में बताऊं कि इससे आपको कराने में क्या मिलेगा। तो जब मैंने जब मेरे पास कॉल आई थी उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि इसके triber जो गाड़ी है उसमें ही अपग्रेड आया हुआ है और आपको ये करवाना पड़ेगा। तो इसके बारे में अब देखिए इतना तो उन्होंने कुछ नहीं बताया कि बस आपकी गाड़ी में कुछ मॉडिफिकेशन वगैरह होंगे जो सिस्टम से ही किए जाएंगे, तो ये बात है। तो अब अगली बात मैं बताऊं जो मुझे इस गाड़ी के बारे में थोड़ी सी मतलब डीलर के बारे में दिक्कत लगी कि देखिए जहाँ से हमने मंडी से गाड़ी ली हुई है, लेकिन मुझे कॉल आया कांगड़ा से। अब कांगड़ा यहाँ से लगभग 150 किलोमीटर के आसपास तक का होगा, मुझे पूरा फिक्स नहीं कि वहाँ पे उनकी डीलरशिप कहाँ पर है, तो इसके हिसाब से मोटा मोटा आपको बता रहा हूँ। तो ये बात मुझे लगी कि देखिए अब मंडी से जाकर मैं उन्हें सिस्टम अपग्रेड करवाने के लिए गाड़ी को बाहर लेकर जाऊँगा, वैसे होगा तो ये फ्री, लेकिन जो खर्चा उधर जाने आने का होगा तो मुझे वो तो कुछ वर्थ नहीं लगता। और आप सभी को भी अगर ये कॉल आई तो मुझे कमेंट बॉक्स से जो बताएं कि आप सभी गाड़ी का भी जो सिस्टम अपग्रेड के बारे में, software अपग्रेड के बारे में बताया गया है या नहीं, और अगर software अपग्रेड आपने करवा लिया है तब बताएं कि इसमें कुछ क्या चेंज। वैसे चेंजेस तो मुझे नहीं लगता कि कुछ आएंगे, थोड़ा बहुत इश्यू वगैरह में वो कनेक्ट करके कुछ ना कुछ तो करेंगे ही। सिर्फ ये रेनो की गाड़ियों में triber में ही मिलेगा और ना काइगर में, क्विड में किसी का जो अपग्रेड है वो नहीं आया है। आपकी triber जो है आप भी अपने डीलरशिप से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और या वो खुद आपको बता देंगे कि आपकी गाड़ी में नया software आ गया जिसको आप अपडेट करवाना पड़ेगा। वैसे नहीं भी करवाएंगे तब भी मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा कुछ बड़ी प्रॉब्लम होगी इसके बारे में। अब बाकी देखते हैं आगे चलकर अपने हम भी डीलरशिप से कर लेते हैं बात थोड़ा बहुत कि क्या क्या बोलते हैं। बाकी गाड़ी की देखिए सर्विस भी आ गई है, एक साल गाड़ी को होने वाला है इसी महीने अप्रैल में, तो उसके ऊपर भी मैं आपको बता दूंगा कि देखिए एक साल का एक्सपीरियंस इस गाड़ी के साथ कैसा रहा। जो बहुत ज़्यादा लोग पूछते हैं कि देखिए इस गाड़ी का जो है फीडबैक कैसा है, ज़्यादातर बेस मॉडल और आर एक्स एल मॉडल का। तो ये बात तो हो गई, मतलब हमारी गाड़ी का जो है बर्थडे आने वाला है। और एक छोटी सी आपके लिए नई खुशखबरी जो मुझे लगता है छोटी होगी लेकिन अच्छी होगी, वो भी मैं आपको जल्दी अपडेट कर दूंगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।